Hello friends, welcome to filmy funday joinfilms dot com. मैं हूं आपका अपना वीरेंद्र राठौर और आज हैं हम bhabhiji Ghar pe hai के सेट पर। विभूति जी के घर में बैठे हैं, लेकिन हमारे साथ बैठे हैं Manmohan Tiwari. सबसे पहले वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Welcome to Joinfilms Rohitash ji.
Thank you sir.
Okay Rohitash ji, ये जो कैरेक्टर है Manmohan Tiwari का, ये क्या मतलब जो आसपास दिखता था लेकिन फिर भी कुछ अलग है, मतलब लोगों ने इसको अब बड़े करीब से समझा है, कनेक्ट करते हैं लोग, क्या कैरेक्टर है ये?
जी जी, ये जो है बड़ा दिल फेंक किस्म का आदमी है और ये दिल हथेली पे लेके चलता है।
हाँ। हाँ।
और इसकी मोहब्बत जो है वो सामने वाली भाभी जी से है, जिनका नाम अनीता भाभी है।
हाँ।
उन्हीं के सपनों में दिन रात खोया रहता है, क्योंकि इसके दिल में हमेशा एक टीस रहती है कि मेरे जीवन में जो एक बहुत पढ़ी लिखी औरत होनी चाहिए थी, Angoori जो एक बॉडम किस्म की महिला मेरे जीवन में आ गई।
हाँ। हाँ, हाँ,
तो इस टीस को पाले हुए वो हमेशा भाभी जी की मोहब्बत में रहता है।
राइट। तो ये जो कैरेक्टर है सर, ये नॉर्मली बड़ा आसपास दिखता हुआ सा कैरेक्टर, मतलब सबने अपने आसपास कभी ना कभी देखा हुआ है, है ना, इसलिए आपको लगता है कि लोग कनेक्ट करेंगे एकदम से।
जी बिल्कुल, बहुत ही बहुत सही बात है, क्योंकि अमूमन अगर आप किसी भी प्रदेश में जाएंगे कहीं ना कहीं इस तरह के जंतु पाए जाते हैं।
<laughs>
जब मैं दिल्ली में रहा करता था, national school of drama pass करने के बाद मैं संत नगर एक जगह कैलाश कॉलोनी में, तो वहाँ पर मैंने बाकायदा इस तरह के बहुत सारे लोग देखे।
हाँ।
एक आदमी जो था वो हमारे टेरेस पे आ जाता था हर रोज़, और वो मेरा दोस्त बन गया था। तो हर रोज़ कमरे में आके कहता चलिए टेरेस पे चलें। मैंने कहा आप चाय तो पीजिए, अभी ठंड हो रही है, बहुत ठंड है सर, ऊपर से टेरेस पे चलते हैं। टेरेस पे जाके जो है वो सिर्फ वो सामने वाली एक भाभी आती थी, वो उसे कपड़े सुखाती थी, और वो सिर्फ इतना पूछता था, भाई जी भैया कैसे हैं? सिर्फ उसका इतना पूछना जो है उसे संतुष्टि दे देता था। तो फिर मेरा वो दोस्त हो गया। फिर मैंने उससे पूछा, यार क्या क्या मतलब ये क्या सिर्फ भैया के बारे में पूछते हैं, आगे तो बढ़िए। कह रहे इसी में संतुष्टि है सर, इसी में मज़ा है, आप समझा कीजिए, बस यही मुझे कहीं ना कहीं सपनों में ले जाता है। मैंने कहा इतना प्यार करते हैं उससे? तो कहता बस यही समझ लीजिए। तो इस तरह की फितरत के लोग बहुत पाए जाते हैं, बहुत पाए जाते हैं। मतलब वो कई बार दिल के बुरे नहीं होते, बहुत ना वो हद पार करते हैं, लेकिन वो एक मोहब्बत का जज्बा भाभी के लिए संजो के रखते हैं,
मतलब वो उसमें मोहब्बत का एक आनंद भी है लेकिन मर्यादा भी है, है ना।
मर्यादा भी है, ये मैं ये मैंने देखी। अभी मैं Kanpur गया था तो आ, हमारे एक Kanpur लिटरेचर फेस्टिवल में गया था, बहुत नामी गिरामी लोग वहाँ पर बैठे थे, और उनमें एक शख्स ने बाकायदा कबूल किया कि हमें अब समझ में आता है कि फलां फलां वाले अंकल जो है हमारी चाची के लिए आते थे <laughs> या हमारी मम्मी के लिए आते थे।
<laughs> मतलब अब बातें खुल खुल के आ रही।
अब खुल खुल के आ रही है।
<laughs> ये तो मतलब इस सीरियल ने सबको मज़ा भी दिया लेकिन बहुत सारे राज भी खोल दिए हैं ना।
<laughs> जी जी बिल्कुल जी।
अब लोगों के अंदाज लोगों को समझ में आने लगे कि ये वो जो पूछता है कि भाभी जी घर पर हैं, एक्चुअली इसके अंदर मन में क्या चल रहा है।
हाँ हाँ। क्या चल रहा है?
<laughs> लेकिन लोग इसको बहुत पसंद कर रहे हैं और अब इसके तो हज़ार एपिसोड्स हो गए सर।
जी
ये जो जर्नी रही है सक्सेसफुल, इसके बारे में क्या कहेंगे पूरी टीम के बारे में?
जी। ये बहुत बेहतरीन जर्नी रही है। मैं मैंने पिछले पाँच साल लापतागंज भी किया, लेकिन ये बहुत बेहतरीन जर्नी रही। इसका एक सबसे बड़ा कारण ये भी था कि टीम बहुत सॉलिड है। जो कैरेक्टर्स दिए गए हैं हर आदमी को ऐसा लगता है कि ये उन्हीं के लिए बने थे। जैसे भभूति जी, हम या Angoori, हालांकि रास्ता थोड़ा उबड़ खाबड़ रहा, बीच का एक दौर जो था वो बहुत सारा गड्ढों से भरा हुआ था, लेकिन वो भी क्रॉस करते करते हचकोले खाते हम यहाँ तक पहुँच ही गए।
राइट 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 पहुँच गए, पहुँच, और बहुत अच्छी तरह से, बहुत बेहतरीन तरीके से।
जी, बहुत अच्छी तरह से रियली। हमने सोचा था कि हम डूब जाएंगे उस गड्ढों भरे दौर में, बहुतों ने सोचा था, लेकिन वो हम पार कर गए।
हाँ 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 हाँ, बहुतों ने सोचा होगा <laughs> लेकिन पार कर गए और आगे निकल आए।
जी
रोहिताश, अब मैं आपसे बात करना चाहूँगा, जो आप एक्टर हैं, राइट?
जी
नॉर्मली मैंने जो आपको ऑब्जर्व किया है, बहुत सालों से हम लोग देखते आ रहे हैं आपको, आप बहुत एंटरटेन करते हैं। कॉमेडी के लिए लोग बड़े हाव भाव बनाते हैं या चेहरे को बड़ा विकट बना देते हैं, लेकिन आप बहुत साधारण तरीके से एकदम स्तर पे रह के और बड़े सटल तरीके से कर देते हो।
जी हाँ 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 जी।
ये कैसे सर? क्योंकि कॉमेडी में लोग सोचते हैं ओवर एक्ट करना ही पड़ेगा,
नहीं दे, देखिए इसका एक सबसे अच्छी बात ये भी रही कि मुझे उस तरह के निर्देशक मिले, जैसे लापतागंज में अश्वनी धीर थे, उनकी भी फितरत ये नहीं थी कि वो मैं लाउड करूं। और यहाँ पर ये जो है शशांक बाली, इन्होंने भी इसका कॉमेडी का एक पैटर्न फिक्स किया है कि हम जो है बस बातचीत कर करेंगे और जो जेन्युइन इमोशन स्पॉन्टेनियसली आता है उसी को आने देंगे, उसके लिए हम एफर्ट नहीं करेंगे। तो it has to be effortless. तो ये उन्होंने खुद उनकी सोच थी, ऐसा डिज़ाइन किया उन्होंने एक्टिंग स्टाइल। तो इससे पहले मैंने बहुत सारे ऐसे काम किए हैं जो बहुत बेकार रहे हैं, जिसमें डायरेक्टर थोपते थे आपके ऊपर, ऐसे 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 करना पड़ता था, वो बेदिली से करते थे, लेकिन क्या करें, करना पड़ता था। लेकिन मैं मुझे ज़्यादातर जो है कॉमेडी के एक्टिंग स्टाइल में बासु चटर्जी का, इन इस तरीके के जो अमोल पालेकर या ये सब जो करते आए हैं चीज़ें, ये बहुत खूबसूरत लगती है, सटलिटी में चीज़ें कह कही कहना।
वो सिचुएशन में और करेक्टर से कह देते हैं बात सर।
इसमें जी हाँ, इसमें राइटर की भी बहुत बड़ी भूमिका होता है, किस तरह का लिखते हैं वो, वो बातचीत होनी चाहिए, वो बातचीत लगनी चाहिए कि मैं बात कर रहा हूँ। जैसे भाभी जी के पास आकर आराम से, क्या लग रही है भाभी जी, एकदम छिला हुआ अंडा, मतलब लाइट चली जाए तो ट्यूबलाइट लगाने की ज़रूरत ना पड़े, बात भी कह दी और हल्का सा खिसिया भी गए, हाँ। बिल्कुल आराम से, ये नहीं कि छिला हुआ अंडा लग रही है भाई जी एकदम, ये ये सब की कोई कोई ज़रूरत नहीं है उसको करने की, आराम से।
हाँ हाँ, वो चीपनेस हो जाएगी फिर। हाँ हाँ, और एक जो आप वो स्टाइल लाए अगला साहब, वो जो पगली वाला, वो मैं सब लोगों से भी सुनता हूँ कि यार ये बड़ा वर्ड तो बड़ा नॉर्मल है, है ना।
जी जी।
जैसे शोले में गब्बर ने कहा कितने आदमी थे, वो भी डायलॉग बन गया, ऐसे आपका ये पगली एक वर्ड भी बड़ा कमाल का डायलॉग बन गया।
हाँ, ये ये बेसिकली तो राइटर की क्रिएशन है।
लेकिन जो बोलने का स्टाइल है आपका, जो मॉड्यूलेशन है,
हाँ, वो करत करत अभ्यास से हुई। पहले दो तीन एपिसोड में इतनी नहीं हुई, फिर धीरे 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 वो आ गई, रच बस गई। तो जी
मैंने खुद अपने घर में भी देखा है कि जैसे ही आप वो बोलने वाले होते हो उससे पहले ही बच्चे और बाकी लोग हैं अब बोलेगा पगली, <laughs> और वो बोला तो एक लाफ्टर आता है।
जी जी जी
और एक और कमाल की बात देखी मैंने रोहिताश जी आपसे, जो नए लोगों को वाकई सीखनी चाहिए, आपके जो पॉजेज होते हैं वो पॉजेज भी कॉमेडी क्रिएट करते हैं, ये कमाल कैसे सर?
हाँ जी। ये ये पूरी तरह से इसका श्रेय शशांक बाली को दूंगा कि उन्होंने हमें बिल्कुल भी ऐसा नहीं कहा कि हम जो है डायलॉग के बाद पेसी पेस में करें चीज़ें, क्योंकि ज़्यादातर कॉमेडी में ये भी होता है कि पेस में करो, इसका पेस गिर जाएगा। उनका बिल्कुल नहीं, डायलॉग बोल के बाकायदा रुक जाना और एक दूसरे को देखना है। वो पॉज भरा हुआ होगा तो उसमें आपको हंसी आएगी, और वो हुआ,
हम्म, और वही लोगों को पसंद आ, वो वर्क कर गया।
वो वो वर्क कर गया एक्चुअली, मैं आपको बताऊं।
एक और बात जो इस सीरियल से देखने को मिली और आपके कैरेक्टर से, कि बिल्कुल आम सामाजिक कैरेक्टर लगता है ये जो गलियों से निकल के कॉमेडी आई है, लोग नॉर्मली बाहर को हॉलीवुड को कॉपी करते, और ये जो गलियों की छोटी-छोटी चीज़ें आई हैं उसने जो कमाल किया है, ये क्या लगता है आपको?
जी बिल्कुल, इससे लो, लोग बहुत रिलेट करते हैं, अपने मोहल्ले के दोस्त एकदम से रिलेट करते हैं कि यार वो अपना यादराम का लौंडा भी तो ऐसे ही बोलता है, मतलब अरे यार ये ये तो बिल्कुल वैसे ही बोल रहा है जैसे अजय शर्मा जी का लौंडा बोलता है, अरे ये तो शर्मा जी जैसे लग रहे हैं। तो एकदम से ये चीज़ रिलेट करती है। और ये चेंज हमारी फिल्मों में भी आ रहा है, अगर मैं आपको बताऊं, बहुत। अगर आपने अभी हाल में बधाई हो देखी हो या स्त्री देखी हो, मतलब क्या कमाल के कैरेक्टर्स क्रिएट किए हैं। और अब कैरेक्टर्स ही वर्क करेंगे और कंटेंट वर्क करेगा आगे आने वाले टाइम में, आप देख लेना। स्टार्स वर्क नहीं करेंगे क्योंकि ऑडियंस भी उनसे अब रिलेट करने लगी है।
इसी से जुड़ी एक बात है रोहिताश जी कि अब इतने मीडियम आ गए और डिजिटल मीडियम ने सब चीज़ों को एकदम से ट्रांसफॉर्म करके रख दिया। जो आपने कहा कि कंटेंट चलेगा और करेक्टर आप अच्छे से करोगे, रियलिस्टिक फॉर्म में करोगे तो चलेगा। तो जो इतनी अपॉर्चुनिटी है, जब आपने करियर की शुरुआत की, की थी तो, तो इतनी नहीं थी अपॉर्चुनिटी, तो आपको कितनी दिक्कत हुई थी तब?
नहीं, बिल्कुल नहीं। बहुत दिक्कत हुई थी, बहुत। और मन मुताबिक काम तो मिलना मतलब असंभव ही था एक तरह से। बहुत पापड़ बेले हैं बड़े, एक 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 स्टोरी, कभी क्राइम पेट्रोल की स्टोरी कर ली तो सुखी हो गया, अग्नि चक्र कर लिया, हकीकत कर लिया, बस उसी में जी रहे थे।
हाँ, लेकिन आज का ये दौर एकदम बदल गया, तो नए लोगों के लिए तो बहुत अच्छा है।
बहुत अच्छा दौर है ये, बहुत टैलेंटेड डायरेक्टर्स आ रहे हैं, टैलेंटेड एक्टर राजकुमार राव, गजराज राव, कितने अच्छे अच्छे एक्टर्स आ रहे हैं, बाप रे। अब एक तरह से मनोज बाजपेयी भी बेचारे खुल के वो करते, इतने बेहतरीन एक्टर हैं वो। अब वो भी सोचते हैं कि यार मेरे मेरे मन मुताबिक काम हो रहा है।
तो आपको लगता है एक्टर्स के लिए या किसी भी क्रिएटिव पर्सन के लिए अब गोल्डन पीरियड है, क्योंकि अब एक्सेप्टेंस भी आ गया लोगों में।
यस जी हाँ, गोल्डन पीरियड है ये, अभी और अच्छा होगा ये।
<laughs> और अच्छा होगा।
हाँ,
Rohitash ji, thank you very much, thanks a lot sir, thank you.
thank you sir, thank you.
Joinfilms में और भी बहुत सारे वीडियो अवेलेबल हैं जिनसे कि आपको प्रॉपर प्रोफेशनल गाइडेंस मिलेगी। भले ही आप एक्टर बनना चाहते हो, राइटर बनना चाहते हो, फिल्म मेकर बनना चाहते हो, सिंगर बनना चाहते हो, आपको हर तरह के इस पर वीडियो मिलेंगे, भले वो फेक ऑडिशंस पे हो कि audition कैसे देने चाहिए, इस पर भी डिटेल वीडियो अवेलेबल है।
I can, I will join films.
Someday. मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम करेंगे JoinFilms एक दिन।